हेलो फ्रेंड्स एक वा फिर से मैं आप सबके समक्ष एक नया वीडियो सेशन लेकर उपस्तित हुआ हैं जिसमें मैं आज आपसे बीटियस्टी सीडीवियो की परिक्षा जो 15 जुलाई को संपन्ध हुई थी उसका जो एक्सपेक्टेट और फ्रेंड्स यहां पर मोस्ट प्र बहतरीम कटफ पे डिक्सन आपके समक्ष प्यस्तुत कर रहा हुए तो चलिए फ्रेंड्स बीना देर के हुए आज के सेशन सुरू करते हैं लेकिन सुरू करने से पहले मैं एक तो कुश्चिन पर डिक्लियाशन कर दूँ क्योंकि वह जो नील तरपन वाला कुस्चन है उसक करोण के जेम्स लोंग उसका करेक्ट अंसर है और माइजशूदर माइजटर माइज़ुत्र भी करेक्ट एंसर है तो उसक्ष्चन का जो जो करेक्ट अंसर य Cave बेसिक अ कोडिंगधिंग हो जाएग वो option E हो जाएगा किमकि एक से ज्यादा correct है और दोनों लोगों नहीं उस नील दरपन जो किताब दीन बंदो मित्रा ने लिखी थी उसका translation English में किया था तो ये friends और friends session शुरू करने से पहले अगर आपको कोई भी doubt है तो आप comment section में लिखे जरूर बताएं मुझे बहुत हर्स ह होगा आप सबके doubt clear करने में कि friends चलिए आज का session सुरू करते हैं सबसे पहले friends देख लेते हैं कि level of questions क्या थे और उनकी number कितने थे तो जो easy question थे जो काफी easy का मतलब आप वो questions जो हमें दिखे रहते हैं कहीने कहीं से recent में आये रहते हैं या फिर जो normal एक जो general study का नहों के general knowledge का question हो जिसे कोई आम आदमी भी solve कर सकता है तो friends ये paper जो था BPSC CDP का उसमें 70 to 80 questions इस तरह करते जिसे एक normal आज में भी solve कर सकता था जेनरल इसके पास थोड़ा सा भी general knowledge information वालूम है या फिर loose and या फिर easily solve कर सकते थे एक तरह से कह सकते हैं page page जो question पर था वह easy ज्यादा था इंकम परीजन वी तो BPSC परियंट जो हुई थी उसके उसकी तुल्ला में moderate question थे 30 से 40 और जो difficult question थे जो बहुरी easy question ज्यादा थे BPSC prelims के तुल्ला में इसलिए CDPO का cut-up जो BPSC का cut-up है उससे भी थोड़ा ज्यादा आगे निकलने की chances है तो friends मेरा कोई purpose नहीं है मैं हमें सब इसले वीडियो में भी BPSC की जो प्रियम्स के वीडियो उसमें मैंने accurate cut-up बताने की process जैसा कि बच्चों से एस्पारेंस से बात करने के बाद मुझे जो भी information लिए उस ही के accordingly तो friends लेक्टी से start करते हैं देखते हैं female cut-up का range क्या हो सकता है यह आपके सामने screen पर आ गई तो जेनरल का जो female का भी प्रियम्स cut-up 2018 का जेनरल female के लिए फिससे बता दो 95 से 99 रहने के chances जहीं अगर आपका range आपका score इस range में है तो आप safe हैं और आप mains की तयारी अभी से सुरू हो जाए करने के लिए OBC 91-95, EBC 89-93, SC 80-84, SC 78-82 तो यह हो गया अगर friends अगर आप महिला है और आपका cut-up category wise इस range में रहता है तो आप बेधड़क लग जाईए और ज्यादा ज्यादा दो माफ आगे या पीछे है तो बिल्कुल ही इंदम score short आप mains लिखने वाले हैं इ तो friends अब female के बाद से male का क्या cut-up होगा जिसके लिए आप सभी काफी excited हैं तो देख लेते हैं वो भी friends जो हमारा अन्मान है वो जेनरल का cut-up, general male का cut-up रहने का विपेसी CDPो की परिक्षा में वो 106-111 तक जाने की chances है, OBC का 103-108, EBC का 101-106, SC का 87-92 और ST का 80-85 तक अकर इस range में हैं तो आप भी बेधड़क लगे रहे हैं विपेसी CDPो की परिक्षा में friends और जिनका नहीं भी है वो हिम्मत नहारें बहुत सारी परिक्षा हैं आप एक दो नंबर से चूप रहे हैं तो भी लगे रहे हैं कि इस बार हो सके ना हो पाए लेकिन अगली बार आगे की परिक्षा में आपका प्रिक्षा में बहुत लेवल तक पहुंच किया हिम्मत नहारे फ्रेंट डोंट डेवर लगे रहे हैं सफलता सभी को मिलने वाली है तो फ्रेंट्स थैंक यू सो मुच वाचिंग दिस वीडियो सेशन यह वीडियो ज्यादा ज्यादा सेयर करें ताकि सही एस्पारियन तक पहुंचे के उनकी मदद कर सकें आप सभी को हमारी सुब कामने और वेरिवेस तो यू थैंक यू